13 दिसंबर को संसट के अंदर जो कुछ भी हुआ उसने अब संसट को एक चर्चा का विश्य बना दिया है खास तोर पर संसट की सुरक्षा को लेकर कई तरीके की बाते हो रही है क्योंकि जो सुरक्षा घेरा था ये मल्टी लेविल था दो व्यक्ति आखिर अंदर कैसे पहुँचते हैं और इतनी बड़ी हिमाकत उनकी ओर से कैसे की जा सकती है और कोई स्मोक क्राकर लेकर आखिर अंदर संसत के कैसे पहुँच सकता है बहुत सारे सवाल है जाज जिन सिया अलट है लगातार काम हो रहा है कारवाई चल रही है और उनसे पूछताज भी की जा रही है इस दौरान आपने बहुत सारी खबरे सुनी होंगी बहुत सारे आर्टिकल्स आपने पढ़े होंगे कई सारे विश्लेशन आपने देखे होंगे कई विडियो सोशल मीडिया पर सर्क्लेट हुए आपने देखे होंगे कई तस्वीरे भी इसको लेकर आपने देखी होंगे लेकिन आपकी जहन में एक सवाल जरूर होगा सवाल यही कि यह जो चार लोग थे दो सदन के अंदर दो सदन के बाहर और इनके अलावा जो दो नाम और सामने आये हैं यह आखिर कौन थे कैसे यह आपस में मिले कैसे इन्होंने पूरी प्लानिंग की क्योंकि सब अलग-अलग जगहों से आये हुए थे कोई भी किसी एक जगह का नहीं था कोई लखनव का था तो कोई हिसार का था तो कोई महराश्ट का था सब अलग-अलग जगहों से आये हुए लोग आखिर आपस में कैसे मिलते हैं और इतनी बड़ी प्लानिंग, इतनी बड़ी साज़ेश कैसे रचते हैं देखिए हर चीज के पीछे एक कहानी होती है इसके पीछे भी एक कहानी है कहानी क्या है अब आप सुनिए ये कहानी शुरू होती है लगभग आज से डेड़ दो साल पहले जब ये तमाम लोग आपस में मिले फेस्बुक के जरिए मनुरंजन, नीलम, अमोल, ललिट, सागर ये सब मिलते हैं फेस्बुक के जरिए फेस्बुक पर एक पेज है भगत सिंग नाम से भगत सिंग फैन पेज से तमाम आरोपी जुड़े हुए थे यही पर इसी प्लाटफॉर्म पे इनकी मुलाकात होती है 2022 में ये प्लान करते हैं कि ये अब आमने सामने एक दूसरे से मुलाकात कर ले फिर ये सभी आरोपी मुलाकात करते हैं मैसूर में और मैसूर में ये इनकी पहली मुलाकात भी थी साल 2022 में इसके बाद ये प्लानिंग बनाते हैं कि अब संसत की रेकी करनी चाहिए संसत की रेकी के लिए ये पहली जिम्मेदारी देते हैं Manurandjan को Manurandjan को इन्होंने ये जिम्मेदारी दी थी कि वो अंदर जाकर संसत की रेकी करेगा और उसने ये काम कब किया इसी साल 2023 में मार्च में जब बजट सत्र चल रहा था उस दोरान मनुरंजन ने संसत के अंदर की रेकी की संसत के बाहर की रेकी भी जरूरी थी क्योंकि ये प्लान सेट करना चाते थे देखना चाते थे कि जो सुरक्षा घीरा है आकर कितना बड़ा है क्योंकि बहुत सक्ट चेकिंग बहां पर होती है तो बाहर की जिमेदारी दी गई थी सागर को, सागर और मनुरंजन ये वही दो लोग हैं जो उस वक्त अंदर मौजूद थे, जो कूदे थे वेल में और SMA Visitors गैलरी में, गैलरी से इनुने कूद लगाई थी और सागर को जिमेदारी बाहर की दी गई थी यानि कि संसत के बाहर की जो रेकी थी वो सागर की ओर से की गई थी इसी साल जुलाई में फिर इनकी प्लानिंग बनती है कि आब ये लोग कैसे मिलेंगे गोमती एक्स्प्रेस टेन से सागर लखनों से दिल्ली पहुंचता है और उसी के एक घंटे बाद नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर अमोल भी पहुंच जाता है अमोल महराश्ट उसे नीलम हिसार से दिल्ली पहुंचती है यानि अलग-अलग जगाउं से प्लान करकर सब दिल्ली में आते हैं दिल्ली पहुंचते हैं और सभी आरोपी फिर मेट्रो स्टेशन पर मिलते हैं मेट्रो स्टेशन से ही पूरी कहानी शुरू होती है जब इनकी मुलाकात वहां पर होती है 10 दिसंबर को सागर, नीलम, अमोल ये तमाम लोग गुरुग्राम पहुंचते हैं और 10 दिसंबर की रात को लगबग ललित भी गुरुग्राम पहुंच जाता है मनोरंजन 11 दिसंबर की सुबा को गुरुग्राम पहुंचता है यानि सब प्लान करते हैं कि वो गुरुग्राम में अब मिलेंगे दिल्ली के बाद इनका अगला पड़ाव होता है गुरू ग्राम, तो गुरू ग्राम में इन सब की मुलाकात होती है, तीन दिन तक यारोपी वही पर रुखे, गुरू ग्राम में ही ठेहरे, वही पर विचार विमर्श इनका हुआ, पूरी प्लानिंग वहां पर बनी, और पा रानिंग 14 दिसंबर को थी, लेकिन क्योंकि पास जल्दी मिल गया, इस वज़े से इन्होंने 13 दिसंबर को ही इस पूरी साज़ज को अंजाम दे दिया था, और इसी वज़े से 13 दिसंबर की तारीक इनकी ओर से यहां पर तै की गई थी, इससे पहले यह चाते थे कि 14 को किया, और 13 दिसंबर को सागर ने सदर बाजार से तिरंगा भी खरीदा था, इसके लावा महादेव रोड से सांसत की पीए से सागर ने पास भी हासल कर लिये थे, मतलब इन सब के लिए एक पास बने थे और सांसत की जो पीए थे उनकी ओर से सागर ने पास हासल किये, फि कि कोई चूक ना हो जाए संसत के अंदर ये आराम से पहुंच जाएं उसके बाद इंडिया गेट पर ही ये तय हुआ कि सागर और मनुरंजन को अंदर भेजा जाएगा तो यहां से प्लानिंग सेट होती है कि अंदर कौन रहेगा और बाहर कौन रहेगा सागर और मनुरंजन दोनों अंदर रहते हैं, मरर रंजन और सागर वहीं दोनों हैं, जिन्होंने संसत के अंदर की रेकी की थी, और बाहर की भी, वहीं लखनव से सागर जूते भी लाया हुआ था, तो सोचे किस तरीके से पूरा प्लान इन्होंने याँ पर सेट किया, जूता वही है, जो पूरा प्लान यहां पर सेट किया था और ऐसे मुलाकात होती है, पूरी प्लानिंग 9 महीने पहले ही बना ली गई थी, 14 दिसंबर की तारीक तैकी गई थी, लेकिन क्योंकि पास जल्दी मिल गए, तो 13 दिसंबर को ही इन्होंने पूरी साज़िश को अंजाम दे दिया.